बारे में नहीं, हाँ, ट्रेड का लॉजिक ही नहीं था आज। So hello everyone, I welcome you all to my YouTube channel Optionovation, where option trading meets innovation. तो आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि प्रीवियस डे मार्केट कैसा था एंड कल मार्केट किस तरह का हो सकता है। एंड आज मैं ट्रेडिंग नहीं कर रहा था, आज मैं थोड़ा ऑक्यूपाइड था, इसलिए मैंने आज कोई भी ट्रेड शेयर नहीं किया था ग्रुप में, ना ही आज की न्यूज़ वगैरह कुछ शेयर की थी। एंड उसके अलावा मैंने एक और ट्रेडिंग सेटअप के ऊपर एक वीडियो बनाया है, जो वीडियो अभी यूट्यूब पे लाइव है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो मैं यहाँ पे आई कार्ड में उसका लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से उसको देख लेना। अब बात करते हैं आज के मार्केट के बारे में। तो आज मार्केट फुल ऑन साइडवेज था, मार्केट ने कहीं भी momentum नहीं दिखाया, एकदम स्लो मार्केट थी आज पूरा दिन भर। फर्स्ट 15 मिनट के रेंज में ही सारे कैंडल्स आज क्लोज हुए हैं। <clears throat> सॉरी। तो अब मार्केट जो है फिन निफ्टी की आज एक्सपायरी थी, तो आज हम लोग इसी में ट्रेड करने वाले थे, बट किसी के रीज़न की वजह से आज हमारा ट्रेड नहीं हुआ। अब कल Banknifty की एक्सपायरी है, तो हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हम लोग ट्रेड करेंगे Banknifty को एंड हमारे क्या एनालिसिस रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हमारा डेली चार्ट से। तो डेली चार्ट में एक इनसाइड कैंडल बनी है Banknifty में, एंड कल Banknifty की एक्सपायरी भी है, तो एक बड़ा momentum एक्सपेक्टेड है इधर साइड। जिस भी साइड मार्केट ब्रेक करके सस्टेन करेगा उस साइड पे हम लोग बड़े टारगेट के लिए प्लान करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। तो हमारे लिए अभी बड़े momentum के लिए रेंज क्या होगी, 44,950 के ऊपर हमें बड़ा momentum देखने को मिल सकता है बुलिश, एंड forty three thousand sorry forty four thousand three hundred and ninety seven इसके नीचे हमें अच्छा खासा एक शार्प डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। ठीक है, ओके। सो अब बात कर लेते हैं 15 मिनट्स पे कि हम लोग कल इंट्राडे में किस तरह से मार्केट को प्लान करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग हमारे लेवल्स को ड्रॉ करते हैं, एंड आपको भी अगर ये सीखना है कि हम इस तरह के जो लेवल्स है वो मैं कैसे ड्रॉ करता हूँ, तो हमारा एक कोर्स है Option Trading Decoded, जिसमें मैंने 3 स्ट्रैटेजीज शेयर की है जो मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ। एक इंट्राडे की स्ट्रैटेजी है, एक स्कैल्पिंग वाली स्ट्रैटेजी है, एंड एक trend and levels find out करने के लिए स्ट्रैटेजी है। इसमें 7 लेसन है। अगर कुछ आगे मेरे को और समझ में आएगा तो मैं इसमें वो भी ऐड कर लूँगा। और मेनली फोकस जो हमारा होता है वो risk management, risk management and trading psychology पे होता है। और अभी इस कोर्स पे हमारा एक कूपन कोड भी चल रहा है, तो जो कूपन कोड है आप यहाँ पे वेबसाइट पे आने के बाद में O F F F twenty अगर आप इसमें इस यूज़ करेंगे तो आपको फ्लैट फिफ्टी ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा, फाइव हंड्रेड रुपीज़ का इसमें ऑफ मिलने वाला है। तो जल्दी से जल्दी जाके कोर्स को परचेस कर लेना। इस कोर्स में हमने जो डिस्कस किया है, सबसे पहला टॉपिक है हाउ टू आइडेंटिफाई ट्रेंड, उसके बाद तीन स्ट्रैटेजीज है, एक डायरेक्शनल, एक स्कैल्पिंग एंड एक लेवल्स फाइंड आउट करने के लिए। एंड मेनली हमारा जो फोकस है वो रिस्क मैनेजमेंट एंड साइकोलॉजी पे है। तो ये कोर्स आप परचेस कर सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट का आपको ऑफ मिल जाएगा। एंड बात करते हैं अभी कल के मार्केट के, तो कल का मार्केट हम लोग प्लान करेंगे। ओके, अगर कल मार्केट 44,680 का लेवल ब्रेक करके सस्टेन करेगा तो उसके बाद हम लोग बुलिश momentum के लिए प्लान करेंगे। एंड उसके अलावा अगर हमको बियरिश अगर होना है तो मार्केट में हमारे पास 44,530 के लेवल से बियरिश होने के लिए। एंड उसके बाद हमको अगर और इससे बड़ा momentum देखना है तो 44,397 का लेवल मार्केट को ब्रेक करना पड़ेगा, तो एक बढ़िया सा फॉल हमको देखने को मिलेगा। एंड हमारे अगले टारगेट्स हो गए 44,065 तक। एंड अगर सेम बुलिश momentum में प्लान करना है तो पहला अगर हमारा जो ट्रेड होगा वो 44,680 के ऊपर, उसके बाद फर्स्ट टारगेट इसमें होगा 44,774, सेकेंड टारगेट विल बी 44,950 एंड उसके बाद यहाँ से मार्केट में एक बड़ी उछाल हमको देखने को मिलेगी 45,156 तक। तो कल कुछ इस तरह के मार्केट के हमारे लेवल्स रहेंगे। एंड मार्केट अभी इनडिसाइसिव कैंडल्स बना रहा है, डोजीज बना रहा है, इनसाइड कैंडल्स बना रहा है। अब इसको अगर जो भी डायरेक्शन मिलेगा वो उस डायरेक्शन में इजीली 1000 1500 पॉइंट्स की एक डायरेक्शनल momentum दिखा सकता है आने वाले कमिंग दो या तीन दिन में। तो उसके लिए आप प्रिपेयर्ड रहेंगे। एंड कल एक्सपायरी है तो संभल के ट्रेड करेंगे। एंड उसके अलावा मेरा जो भी डेली का ट्रेड होता है, डेली मार्केट की मेजर न्यूज़ होती है, वो मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर करता हूँ। और अगर अभी आप अपने टेलीग्राम से, मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप जुड़ जाना। और जहाँ हम लोग daily market analysis, daily market के सेंटिमेंट्स और मेरी वॉच लिस्ट में शेयर करता हूँ। तो thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.